आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखो इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है कि in the angular process an atom make a transition to lower state without emitting a photon. ठीक है, अच्छा अब क्या बोल रहा है, the excess energy is transfer to the, जो एक्सेस एनर्जी है वो ट्रांसफर हो रही है किसको, आउटर इलेक्ट्रॉन को, which may be ejected by the atom. इस एटम को हम बोलते हैं Augar electron. ठीक है, अच्छा आप क्वेश्चन में बोल रहा है कि एज्यूम करो the nucleus to be massive, calculate kinetic energy of an n is equal to 4 Auger electron emitted by chromium absorbing the energy from n is equal to 2 to n is equal to 1। ठीक है, तो देखो क्वेश्चन में क्या हो रहा है, बेसिकली हो क्या रहा है, एक इलेक्ट्रॉन है जो कि n is equal to 2 में प्रेजेंट है, वो n is equal to 1 में जा रहा है, तो वो क्या काम करेगा, एनर्जी को रेडिएट करेगा। ठीक है, अब वो जो एनर्जी रेडिएटेड है वो एब्जॉर्ब हो रहा है n is equal to 4 वाले इलेक्ट्रॉन की द्वारा। ठीक है, ठीक है, तो अब वो क्या काम कर रहा है, इजेक्ट कर रहा है, इजेक्ट करने के बाद में उसकी कुछ kinetic energy होगी। ठीक है, तो बेसिकली हो क्या रहा है, यहाँ से जो एनर्जी निकली होगी, मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है ये यहाँ से यहाँ जब आया होगा तो इसमें जो एनर्जी निकली होगी वो बेसिकली इसको इजेक्ट करने में निकली होगी, मतलब इसकी जो एनर्जी होगी, मतलब इस शेल के अंदर जो एनर्जी होगी वो, वो होगी कुछ ना कुछ, उसको, उस, उसको निकलेगा और कुछ काइनेटिक वो चली जाएगी। तो ये जो एनर्जी है जो निकल रही है यहाँ इस वाले प्रोसेस से n equal to 2 से 1 में जाने पे, वो इसको निकालने में लग रही है और उसकी kinetic energy में लग रही है। ठीक है, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, देखो तो एनर्जी कितनी निकल रही है, मतलब, अ, रेडिएशन एनर्जी, तो रेडिएशन एनर्जी कितनी है, तो रेडिएशन एनर्जी वो कितनी है, वो आपकी है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स। ठीक है, minus thirteen point six into Z square by, ये आपका क्या होता है, ये आपका होता है एन स्क्वायर, ये आपका एनथ लेवल के लिए होती है। ठीक है, तो अगर मैं डेल्टा ई की बात करूँ तो डेल्टा ई आपका हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा minus thirteen point six into Z square. ठीक है, यहाँ पर हो जाएगा one by N one square minus one by N two square. ठीक है, तो जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा minus thirteen point six Z का स्क्वायर। अब देखो यहाँ पर एन वन क्या है, यहाँ पे वन है, तो one by one minus one by two का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो इसको सॉल्व करो तो आपका आ जाएगा three by four into minus का thirteen point six into Z square. तो ये हमारी क्या है, ये हमारी रेडिएशन एनर्जी है जो कि ये ब्लू लाइन शो कर रही है। अब ये एनर्जी कहाँ जाएगी, ये एनर्जी जाएगी आपकी इस एनर्जी की कुछ, इस इलेक्ट्रॉन की कुछ, इस एन, एन इक्वल टू फोर में कुछ बाउंडेशन एनर्जी होगी, वो कितनी है? उसको जब आप निकालोगे तो वो निकालोगे ई फोर तो ई फोर की वैल्यू क्या है? वो आपकी है माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स ठीक है? Minus thirteen point six into Z square divide by N के लिए क्या है? फोर है तो फोर का स्क्वायर क्या करोगे? सिक्सटीन तो ये आपका आ जाएगा minus thirteen point six into Z square by sixteen ठीक है? तो इन दोनों का डिफरेंस मतलब डेल्टा ई और ई फोर का जो डिफरेंस है वो हमारी कहाँ जाएगी? Kinetic energy of electron में जाएगी, जो कि एन is to four से निकल रहा होगा। ठीक है? हमें क्या काम करना है? वो डिफरेंस लेना है। तो kinetic energy of N is equal to four electron वो कितनी हो जाएगी? वो आपकी हो जाएगी delta E minus E four. तो डेल्टा ई कितना है? वो आपका है थ्री बाय फोर माइनस का इधर ले लेंगे into thirteen point six into Z square minus यहाँ पर ये माइनस प्लस हो जाएगा तो आपका आ जाएगा थर्टीन पॉइंट सिक्स, ठीक है, into Z square by sixteen. तो यहाँ से हम क्या काम करेंगे, माइनस को कॉमन ले लेंगे तो ये आपका आ जाएगा, और जेड स्क्वायर कॉमन ले लेंगे, थर्टीन पॉइंट सिक्स कॉमन ले लेंगे तो minus thirteen point six into Z square यहाँ पर हो जाएगा आपका three by four minus one by sixteen. तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपका हो जाएगा minus thirteen point six into Z square, sixteen आपका एलसीएम आ जाएगा तो आपका हो जाएगा twelve minus one by sixteen, ठीक है। तो ये आपका आ जाएगा। अब देखो chromium के लिए z की वैल्यू कितनी होती है, ट्वेंटी फोर होती है, तो यहाँ पुट कर देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा minus thirteen point six into twenty four का स्क्वायर, ठीक है, ये आपका हो जाएगा इलेवन बाई सिक्सटीन, ठीक है। जब इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर जो आ जाएगा वो आपका हो जाएगा five three eight five point six electron volt. इसको आप किलो वोल्ट में कन्वर्ट करोगे तो आपका हो जाएगा five point three eight kilo electron volt हमारा फाइनल आंसर होगा, ठीक है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।